आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही tasty सा recipe. जब भी आपको कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इसे झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हैं और बहुत ही kam saman में बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करती हूँ। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है bread. आप बड़े या छोटे साइज़ का भी bread ले सकती हैं, जो भी आपके पास हो आप उस bread का बना सकती हैं। और उससे बनाने के लिए मैं लेती हूँ यहाँ पर एक गिलास दूध। ये दूध हमारा उबला हुआ है। फिर क्या करेंगे कि यहाँ पर हम लेंगे एक गहरा बर्तन, दूध को हम इसमें रख लेते हैं और थोड़ा सा हम गिलास में बचा लेंगे। तो मैंने सारा दूध गिरा दिया, कोई बात नहीं, मैं थोड़ा सा दूध निकाल लेती हूँ गिलास में। पाँच से छः चम्मच मैंने यहाँ पर दूध निकाल लिया गिलास में। फिर मैं इसमें डालूँगी कस्टर्ड पाउडर एक चम्मच और आधा चम्मच और हम इसमें डालेंगे। तो मैंने इसमें डेढ़ चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालकर खूब अच्छे से मुझे इसे क्या करना कि मिक्स करना है ताकि कोई लम्स ना बने। फिर मैं यहाँ पर लेती हूँ इलायची, खड़ा इलायची है, तीन चार जैसे भी आपको रखना होगा आप रख लीजिएगा। ये हमारा बादाम, इसे मैं बारीक कट कर ली हूँ। थोड़ा सा मैंने ले लिया यहाँ पर पिस्ता, इसे भी मैंने बारीक कट किया है। पास जो भी ड्राई फ्रूट होगा आप ले सकती हैं। तो चलिए इलायची का छिलका मैं निकाल कर दाना को मैं निकाल लेती हूँ अलग। फिर दाने को मैं क्या करूँगी, इसे कूट लेती हूँ। तो मैंने कूट के तैयार कर लिया, फिर इसे कटोरी में मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। फिर हम ले लेंगे दूध के हिसाब से, मैं यहाँ पर ली हूँ चार चम्मच चीनी। आप अपने मीठे के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर मैं दूध को गैस के ऊपर चढ़ा देती हूँ उबलने के लिए। तो दूध जब उबल जाए तो हम क्या करेंगे, इसके बाद हम डालेंगे इसमें चीनी और फिर कुटा हुआ इलायची पाउडर। इलायची पाउडर अभी हमें डाल देना है, तभी इसको जब उबलेगा तो खूब अच्छे से फ्लेवर आ जाएगा दूध में। फिर जो मैंने कस्टर्ड का तैयार किया था घोल, उसको मैं डाल देती हूँ उसमें। फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिएगा, फिर धीरे धीरे डालते हुए इसे चलाते रहिएगा। तो मैंने सारा इसमें डाल दिया है। फिर मैं इसे चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए सिर्फ मैं इसे पकाऊंगी।
तो धीरे धीरे देखिए हमारा थिक हो रहा है ये। थोड़ा सा दूध हल्का सा गाढ़ा हो गया है। फिर तीन से चार मिनट हो गया फिर इससे हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ़ कर देते हैं। ठंडा होने के लिए हम रख देते हैं दूध को। तो हमारा दूध ठंडा हो चुका है। तो मैं यहाँ पर देखिए हमारा दूध ठंडा हो गया। फिर चलिए मैं यहाँ पर एक बर्तन ले लेती हूँ। इसमें दो तीन चम्मच दूध में रख लेती हूँ इसमें। उसके बाद फिर हमें इसके ऊपर bread लगाना है। तो दोनों bread हमारा सेट हो गया है। फिर इसके बाद से कटा हुआ हम क्या करेंगे कि ड्राई फ्रूट रख देते हैं। पिस्ता और बादाम मैंने रख दिया है। फिर चम्मच की मदद से चारों तरफ़ हमें अच्छे से दूध को डालना है इसके ऊपर से। फिर इसके ऊपर से फिर से उसी स्टेप में मैं क्या कर दूँगी, bread रख दूँगी। फिर उसी तरह से हमें ड्राई फ्रूट रख देना है इसके ऊपर। फिर दूध को हम अच्छे से रखेंगे, गिराएँगे इसके ऊपर। खूब अच्छे से आप डालिएगा ताकि जो कार्नल का है, जो किनारे किनारे का है पार्ट, वो भी खूब सॉफ्ट हो जाए। तो तीसरा लेयर मैं बनाने चल रही हूँ, देखिए। तो तो ये हमारा छः bread में बन के तैयार हो गया। फिर इसके ऊपर भी मैंने ड्राई फ्रूट डाल दिया है। फिर सारे दूध को मैं क्या करूँगी कि अच्छे से चारों तरफ़ से गिराते हुए सारा दूध मैं डाल देती हूँ इसके ऊपर। आपको दूध बचाना नहीं है, सारे दूध का इस्तेमाल कर लेना इसमें। तो सारे दूध मैंने डाल दिया है, देख सकते हैं। फिर 10 मिनट के लिए इसे हम रेस्ट पर रख देते हैं। तो दूध देखिए पूरा अच्छे से इसमें सोख लिया है bread. अगर आप चाहें तो फ्रिज में रख के खाना चाहें तो आप इसे फ्रिज में भी रख के खा सकते हैं। फ्रिज में रख के खाने से क्या होता है कि और भी ठंडा ठंडा बहुत ही tasty, बहुत ही यम्मी लगता है। आपको जब भी कुछ मीठा खाना हो तो आप इस recipe को झटपट से बनाकर खा सकते हैं। अगर आप चाहें फ्रेंड्स तो आप इसे एक बार में ही पूरा काट लीजिएगा। चाहें तो आपको जैसे खाना होगा उस हिसाब से आप इसे काट कर खा सकते हैं। तो चलिए अभी तो मैं आधा ही सिर्फ काट रही हूँ, आधा को मैं सुबह में काटूँगी। तो देखिए मैंने काट लिया है। फिर चलिए चम्मच की मदद से मैं इसे निकालती हूँ सर्व करने के लिए। आप इसे फ्रिज में रख के खाओ या ऐसे खाओ, बहुत ही tasty लगता है। बस फ्रिज में ये है कि थोड़ा ठंडा ठंडा अच्छा लगता है खाने में।
अगर आप इसे बनाकर खाओगे तो आप इसके आगे रसमलाई भी खाना भूल जाओगे। यकीन मानो आप अपने घर में ज़रूर से बनाइएगा Diwali special mithai. इसे हर कोई बना लेगा, इसको बनाने में कोई भी ताम झाम नहीं है। घर में भाई तो सबके दूध और bread तो पड़ा ही रहता है, हर कोई बना के तैयार कर लेगा। तो चलिए मेरी बेटी खाने के लिए तैयार है भाई, खाकर बताती है। देखिए काट कर भी बता दिखा रही है कि कितना अच्छे से कट गया है इजी तरीके से। भाई उससे तो बहुत अच्छा लगा है, घर में सबको बहुत पसंद आता है ये recipe. मुझे तो या मेरे परिवार में जिसको भी मीठा खाने का मन करता है, घर में कोई मीठा नहीं रहता तो मैं तो इसे ज़रूर बनाती हूँ, बनाकर तैयार करती हूँ। हम लोग बहुत मन से खाते हैं इसे। आप भी एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा और बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। किसी के आने के बाद भी आप इस recipe को बनाकर तैयार कर सकते हैं, खिला सकते हैं, हर कोई आपकी तारीफ़ करेगा। और इतना kam saman में बनता है कि कोई यकीन ही नहीं करेगा कि आपने इतने kam saman में इस recipe को बनाकर तैयार किया है। तो फ्रेंड्स आप बताइएगा कि आपको मेरी recipe कैसी लगी। मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। तो फिर मैं आपसे मिलती हूँ अगले न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.